बहुत मसले हैं, चाहे मैं जेकेपीएसआई की बात करूं, रहबर खेल, रहबर जंगलात या फिर NYCs, बहुत ऐसे मसले हैं।
जिस तरीके से, जिस प्रक्रिया से 370 को तोड़ा गया वो गलत था, तो उस पर स्टैंड क्लियर करने वाली बात क्या है। और रही आपने बोला रहबे खेल हो गया, पीएचई के जो DailyWagers हो, तो इन सभी के साथ जो है राहुल जी जो है मिलेंगे चलते हुए।
खेल, रहबर जंगलात,
आप देखते हैं जैसे बाकी प्रदेशों में उनका दर्द जो है वो साझा करेंगे और आज खुद चलकर जो है युवाओं की, बेरोजगारों का दर्द, महंगाई से जो गरीब आदमी त्रस्त है उनका दर्द, छात्रों का दर्द, जिस तरीके से शिक्षा का निजीकरण है या चाहे शिक्षा में जिस तरीके से सबसे पहले परीक्षाएं होती नहीं है, होती हैं तो पर्चे लीक हो जाते हैं।
स्कैम्स। इस समय मोस्टली जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं वो भारतीय जनता पार्टी के दफ्तर के बाहर प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो किस तरीके से डील किया जाएगा ताकि इन युवाओं से मिल पाए, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के ऑफिस के सामने तो जाने से रहे, तो किस तरीके से डील किया जाएगा ताकि इन लोगों से, स्पेशली युवाओं से मुलाकात हो सके?
हम्म, हम्म। देखिए, हम उनको अ, अ, आमंत्रित करते हैं हम आपके चैनल के माध्यम से कि वो जो है जहाँ पे भी यात्रा का जो रूट होगा उस यात्रा के रूट में वो आ सकते हैं और हम भी उनके पास जाएंगे, हम भी उनसे बात करेंगे और उनको बताया जाएगा रूट कब कब कौन से ज़िले में पहुंच रहा है, कहाँ पे, तो जो भी उनको कंफर्टेबल और फिजिबल रहेगा तो उनमें वो खुद राहुल जी के साथ चलकर जो है अपने मुद्दों को जो है वो साझा कर सकते हैं।
लग रहा है।
दूसरी बात, भारतीय जनता पार्टी जो है, भारतीय जनता पार्टी अगर महबूबा मुफ्ती के साथ सरकार बना सकती है तो वही महबूबा मुफ्ती अगर यात्रा का वेलकम करने आ रही है तो उनके पेट में इतनी दर्द क्यों हो रही है? युवाओं को रोज़गार मिल नहीं रहा हो तो उनका साहस तो टूटा ही होगा ना। महंगाई की दर जो है वो सबसे ज़्यादा है आज के समय में, 500 का सिलेंडर 1100 में हो गया हो, तो गरीबों का साहस तो टूटा ही है ना। तो जब युवाओं का, गरीबों का साहस टूटा हुआ है तो आप कैसे सोच सकते हो कि भारत जुड़ा हुआ है?
नमस्कार, आप सभी का स्वागत है द अनकट रति में। मैं हूं रति शर्मा। इस समय सबसे बड़ी बात यह है भारत जोड़ो यात्रा, जहां पर एक और हमारे युवाओं के मसले बहुत ज़्यादा हैं, वहीं भारत जोड़ो यात्रा युवाओं को किस तरह से डील करेगी। देखिए, बाकी सब तो अलग-अलग मसले चल ही रहे हैं, DailyWagers का सबसे बड़ा मसला है, पर युवाओं को लेकर आज बहुत मसले हैं। चाहे मैं जेकेपीएसआई की बात करूं, रहबर खेल, रहबर जंगलात या फिर NYCs, बहुत ऐसे मसले हैं। रह-, अगर मैं बात करूं भारत जोड़ो यात्रा किस तरीके से देख रही है, और उसमें सबसे बड़ी बात यह है कि नीरज जी मेरे साथ में हैं, NSUI के पूरे देश के प्रेसिडेंट हैं, तो उनसे इस तरह से बातचीत करने की कोशिश करते हैं कि भारत जोड़ो यात्रा क्या आने वाले समय में युवाओं को jammu Kashmir में आगे लेकर जाने वाली है, किस तरह से डील करने वाली है, वो जानने की कोशिश करते हैं। सर, पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत
इस समय युवाओं को लेकर भारत जोड़ो यात्रा में क्या देखा जा रहा है, एंड स्पेशली किस तरह से डील करेंगे यहाँ के लोगों की दिक्कतों को, जो कि स्पेशली युवाओं को लेकर है?
देखिए, भारत जोड़ो यात्रा जो राहुल जी ने कन्याकुमारी से निकाली है और जिसका समापन जो है हमारे ही jammu Kashmir में होगा और श्रीनगर में जाके होगा, ये यात्रा है ही सिर्फ जो है वो लोगों की आवाज़ बनने का एक मकसद है इस यात्रा के द्वारा जो है।
जी।
इस यात्रा के द्वारा जो है राहुल जी खुद चलकर जो है युवाओं की, बेरोजगारों का दर्द, महंगाई से जो गरीब आदमी त्रस्त है उनका दर्द, छात्रों का दर्द, जिस तरीके से शिक्षा का निजीकरण है या चाहे शिक्षा में जिस तरीके से सबसे पहले परीक्षाएं होती नहीं है, होती हैं तो पर्चे लीक हो जाते हैं, ज्वाइनिंग नहीं होती है, अनेक प्रकार के, और पूरे देश में खासकर जिस तरीके से नफ़रत का माहौल है, और ये नफ़रत का माहौल भी जो है ये जानबूझकर, अ, भारतीय जनता पार्टी के द्वारा जो है फैलाया जाता है ताकि ये इन प्रमुख मुद्दों से जो है वो ध्यान भटकाया जा सके।
स्कैम्स,
तो ये यात्रा है ही इन सभी ए, लोगों की जो है आवाज़ बनने के लिए। तो पूरा, और वही यात्रा जो है 19 तारीख को शाम को जो है वो हमारे जम्मू कश्मीर में जो है वो एंटर करेगी, और यहाँ पे भी उन्हीं सभी बेरोज़गार और कई जो ऐसे छात्र जो मुद्दों के लिए लड़ रहे हैं, और जैसे अभी आपने बोला रहबे, अ, खेल हो गया, पीएचई के जो डेली वेजेस होते हैं, इन सभी के साथ जो है राहुल जी जो है मिलेंगे चलते हुए।
खेल, रहबर जंगलात,
आप देखते हैं जैसे बाकी प्रदेशों में उनका दर्द जो है वो साझा करेंगे और आने वाले समय में उनकी आवाज़ जो है वो जो है, अ, उजागर की जाएगी।
इस समय मोस्टली जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं वो भारतीय जनता पार्टी के दफ्तर के बाहर प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो किस तरीके से डील किया जाएगा ताकि इन युवाओं से मिल पाए, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के ऑफिस के सामने तो जाना से रहे, तो किस तरीके से डील किया जाएगा ताकि इन लोगों से, स्पेशली युवाओं से मुलाकात हो सके?
हम्म, हम्म। देखिए, हम उनको, अ, अ, आमंत्रित करते हैं हम आपके चैनल के माध्यम से कि वो जो है जहाँ पे भी यात्रा का जो रूट होगा उस यात्रा के रूट में वो आ सकते हैं और हम भी उनके पास जाएंगे, हम भी उनसे बात करेंगे और उनको बताया जाएगा रूट कब कब कौन से ज़िले में पहुंच रहे हैं, कहाँ पे, तो जो भी उनको, अ, कंफर्टेबल और फिजिबल रहेगा तो उनमें वो खुद राहुल जी के साथ चलकर जो है अपने मुद्दों को जो है वो साझा कर सकते हैं।
लग रहा है कांग्रेस भारत जोड़ो यात्रा के बाद जो एज ऑपोजिशन का बहुत अच्छा रोल प्ले कर पाएगी, क्योंकि कहा जा रहा था कि कांग्रेस कहीं ना कहीं समापन पर है या इस तरह से।
हम्म। हम्म।
भारत जोड़ो यात्रा एज ऑपोजिशन जम्मू कश्मीर में क्या वापस रिवाइव कर पाएगी?
देखिए, बिल्कुल जम्मू कश्मीर, देखिए यात्रा से पहले भी ऑपोजिशन पार्टी सबसे बड़ी इस देश में कांग्रेस पार्टी ही थी। यात्रा से पहले भी अनडिस्प्यूटेड एक नंबर से लेके 10 नंबर तक मैं कहूँगा, ए, राहुल गांधी जी केवल ऐसे नेता थे जो मोदी और भाजपा और आरएसएस की नीतियों के खिलाफ बोलते। अब ये तो लगातार वो चल रहे हैं, तो, अ, जो है कि, अ, मजबूरी में जो मीडिया चैनल नहीं भी दिखाते थे या जिन लोगों को लगता था उनको देखना पड़ रहा है। ऐसा नहीं है कि ये यात्रा से ही जो है इससे पहले कांग्रेस पार्टी ऑपोजिशन की बड़ी पार्टी नहीं थी। हाँ, बल्कि ये ज़रूर बोल सकते हैं कि जो लोग कहते थे क्यों कांग्रेस पार्टी, क्यों राहुल गांधी ही, उनको इस यात्रा के माध्यम से जवाब ज़रूर मिला होगा।
अब बात करते हैं भारत जोड़ो यात्रा पर। क्या भारत जोड़ो, स्पेशली मैं जब देवेंद्र राणा जी से इस टॉपिक पर बातचीत कर रही थी, उन्होंने कहा कि ये भारत जोड़ो यात्रा नहीं बल्कि भारत तोड़ो यात्रा है। किस तरीके से आप उनके इस बयान को देखते हैं? बल्कि यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी भी यही कहती हुई नजर आ रही है, पहले आप लोग अपना जितने बयान हैं या जितने भी एजेंडाज, क्योंकि आप देखिए आपने जो स्वागत करवा रहे हैं वो नेशनल कॉन्फ्रेंस को भी बुला रहे हैं, पीडीपी को भी बुला रहे हैं, उनका स्टैंड अपना एक अलग है 370 को लेकर। क्या कांग्रेस अपना स्टैंड यहाँ पर आकर क्लियर करेगी? राहुल गांधी आकर यहाँ पर अपना स्टैंड क्लियर करेंगे 370 को लेकर?
देखिए, राहुल गांधी ने अपना स्टैंड तो बिल्कुल क्लियर किया हुआ, 370 को लेकर उन्होंने पार्लियामेंट में क्लियर किया हुआ है। कितनी बार क्लियर करेंगे? अगर मैं आपकी तरफ से याद दिलाना चाहूँगा तो राहुल गांधी जी ने बिल्कुल कहा था, हम डंके की चोट में आज भी बोलते हैं कि जिस तरीके से, जिस प्रक्रिया से 370 को तोड़ा गया वो गलत था, तो उस पर स्टैंड क्लियर करने वाली बात क्या है। और रही दूसरी बात, भारतीय जनता पार्टी जो है, भारतीय जनता पार्टी अगर महबूबा मुफ्ती के साथ सरकार बना सकती है तो वही महबूबा मुफ्ती अगर यात्रा का वेलकम करने आ रही है तो उनके पेट में इतनी दर्द क्यों हो रही है? उनको तो पेट में कोई दर्द होनी नहीं चाहिए। अब भारतीय जनता पार्टी के पास कोई एजेंडा रहा नहीं है, तो इसलिए वो बेतुकी बातें पहले दिन से जब यात्रा शुरू हुई थी, कभी कुछ कभी कुछ कहने में लगे हैं, कभी उनकी टी शर्ट की तरफ, कभी उनके जूतों की तरफ। पहले उनका ये एक मानना था कि ये यात्रा केवल जो है दक्षिण तक रहेगी, ये नॉर्थ में आते आते जो है फेल हो जाएगी, लेकिन आपने देखा होगा उल्टा भारतीय जनता जो उनके राज्य हैं वहाँ पे तो इस यात्रा को उससे भी ज़्यादा समर्थन मिला। मैं उत्तर प्रदेश में बोलूँगा, जहाँ पे कांग्रेस पार्टी के केवल एक सांसद और दो विधायक हैं, वहाँ पे शामली में लाखों की तादाद में लोग हैं। तो ये जनता जो है वो जाग चुकी है और मुझे पूरा यकीन है कि भारत जोड़ो यात्रा एक जो है अभी तक भी इतिहास बन चुका है और आने वाले समय में ये
लोग यही समझ नहीं पा रहे कि आखिरकार ऐसा क्या टूटा था जो राहुल गांधी जोड़ने जा रहे हैं। क्या भारत जोड़ो, जोड़ो में जोड़ो वर्ड क्यों? क्योंकि भारत तो ऑलरेडी पहले से ही जुड़ा हुआ है, और क्या जोड़ना चाहते हैं?
देखिए, जब इस देश में युवाओं को रोज़गार मिल नहीं रहा तो उनका साहस तो टूटा ही होगा ना। महंगाई की दर जो है वो सबसे ज़्यादा है आज के समय में, 500 का सिलेंडर 1100 में हो गया हुआ, तो गरीबों का साहस तो टूटा ही है ना। तो जब युवाओं का, गरीबों का साहस टूटा हुआ है तो आप कैसे सोच सकते हो कि भारत जुड़ा हुआ है? अब कई बारी हम लोग कहावत में कहते हैं कि आपने उसका घर तोड़ दिया। जब किसी के दो लोगों के बीच में जाके लड़ाई लगवाते हैं तो हम बोलते हैं जाके कि भाई इसने उसका घर तोड़ दिया, तो क्या वहाँ पे क्रैक देखने जाते हैं क्या हम कि क्रैक कहाँ है बताओ, पहले तो नहीं टूटा हुआ था। तो ये तो एक बिल्कुल आसान सी भाषा है, जो समझना चाहता है वो समझ रहा है, आराम से समझ रहा है। जो नहीं समझना चाहते हैं वो इसी तरीके की बातें जो है वो करेंगे।
क्या रविंद्र रैना जी को बुलाएंगे आप? क्योंकि आप सभी लोगों को बुला रहे हैं, वो भी हमेशा जब भी इसका बात का मैंने सवाल उनसे पूछा, जवाब बड़ा स्माइल करके दे दिया। अभी आप लोग बुलाना चाहेंगे कि आप भी आइए, ज़रा देखिए कि कहाँ कहाँ पे भारत टूटा है, चलिए हमारे साथ, हम बताएंगे कहाँ कहाँ पर टूटा है और ये ही हम जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं।
बिल्कुल, हम तो आमंत्रित करेंगे, उनको भी आमंत्रित करेंगे, आइए आप भी हमारे साथ आके बेरोज़गारों की आवाज़ बने, महंगाई से त्रस्त लोग जो हैं उनकी आवाज़ बने। जम्मू कश्मीर में अनेकों मुद्दे हैं, डेली वेजेस के मुद्दे हैं, के मुद्दे हैं, छात्रों के मुद्दे हैं। आइए आप लोग हमारे साथ चलिए और हम आपको अपने चश्मे से दिखाएंगे। जब आप हमारे चश्मे से देखेंगे और सभी देशवासियों को और प्रदेशवासियों को जब आप साहस टूटा हुआ पाएंगे, तो फिर आपको भी पता लगेगा कि हाँ, भारत को जोड़ने की ज़रूरत है।
ऐसा कौन सा चश्मा वो यूज़ कर रहे हैं जो चश्मा में उनको ये सब नज़र आ ही नहीं रहा? कांग्रेस को नज़र आने लग रहा है, कहीं ना कहीं लोग बताने की कोशिश कर रहे हैं, पर ऐसे कौन सा चश्मा पहन